नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा एक जरूरी जानकारी आप सभी लोगों को मैं देने वाला हूं। जितने भी हमारे एडवोकेट्स हैं उन सभी को ये न्यूज बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। जैसे आप लोग जानते हो कि हमारे जो Supreme Court of India है उसके अंदर जो है यहाँ पे paperless court बनाने के लिए बहुत सारे एक इफेक्टिव मेजर्स लिए जा रहे हैं और आगे भी लिए जाएंगे। और अभी प्रोसेस में कुछ जो मेजर्स लिए गए हैं वो प्रोसेस में चालू हो चुके हैं। उसी को ध्यान में रखते हुए एक हमारे जो ऑनरेबल Chief Justice हैं DY Chandrachud जी, उनके द्वारा जो है एक नया पोर्टल जारी करा गया है जिसका नाम है advocate appearance portal, जो लागू हो जाएगा हमारा फर्स्ट जनवरी 2023 से। याद रखिएगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यार मैं एक वकील हूं तो अब इस पोर्टल का मेरा क्या इस्तेमाल होगा। सबसे पहली बात आप याद रखिएगा कि आप लोग अगर Supreme Court of India के अंदर कोई भी केस लिस्ट होता है आपका एज एन एडवोकेट के तौर पे आपको अपीयर होना होता है प्लीड करने के लिए, आर्ग्यूमेंट करने के लिए या पर्टिकुलर एविडेंसेस प्रोड्यूस करने के लिए, क्रॉस एग्जामिनेशन करने के लिए, एग्जामिनेशन इन चीफ करने के लिए एक्स वाई जेड के तौर पे तो आपको अपीयर होना है court के अंदर। तो Supreme Court of India के अंदर आपका केस एक लिस्टेड है। अब इस केस के अंदर पहले क्या होता था कि पहले क्या अब भी यही चलन चलता आ रहा है कि एक फॉर्म होता है, वो फॉर्म आपको फिल करना होता है कि भाई मैं जो है ये एडवोकेट हूं, इस पर्टिकुलर मैटर के अंदर ये मेरा लिस्ट हुआ है, मेरे जो एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में ए ओ आर बोलते हैं, इनका मैं एक तरीके से आ, सब एडवोकेट हूं और मैंने ए ओ आर से वेरिफिकेशन करा लिया, उनका सिग्नेचर होता था, उनका स्टैंप लगता था appearance slip के तौर पे कि इस पर्टिकुलर मैटर के अंदर अपीयर होने के लिए मैं आया हूं। ए ओ आर से मैंने वेरिफिकेशन ले लिया लेकिन अपीयर होने मैं आया हूं। तो जब Supreme Court of India कोई भी जजमेंट पास करेंगे तो उसके अंदर जो है ना पेटिशनर का, रिस्पोंडेंट का, जो काउंसिल होते हैं उनके नाम मेंशन होते हैं। आप लोगों ने जजमेंट कॉपी में देखा होगा और मैं भी आपको अपनी वीडियोस में बताता हूं कि केस का नाम यह है, केस के अंदर पेटिशनर जो काउंसिल थे उनका नाम यह है, केस के अंदर जो रिस्पोंडेंट काउंसिल थे उनका नाम यह है। तो ये जो नाम होता है कहां से पता लगता है? ऑब्वियसली जब आप अपनी appearance slip जो है ऑनरेबल court को बताते हो कि भाई मैं इस पर्टिकुलर मुद्दे के अंदर अपीयर हुआ था, मैं एक एडवोकेट हूं, ठीक है। अब ये जो है पहले हमारा फॉर्म भर के मैनुअली करा जाता था, लेकिन अब Supreme Court of India ने इसको जो है मुनीम पूरी की पूरी चेंज करने के लिए, paperless बनाने के लिए इसके लिए एक नया ऑनलाइन पोर्टल चालू करा है जिसका नाम है advocate appearance portal for online filing of the appearance slip. एक स्लिप होती है appearance slip कि भाई मैं इस मुद्दे के अंदर अपीयर हुआ हूं, ये हियरिंग पे मैं आया था, ये हियरिंग पे कोई दूसरा कंसर्न एडवोकेट आया था, ये हियरिंग पे कंसर्न हमारे एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड आए थे एक्स वाई जेड। तो ऐसे केस के अंदर यहां पे आपको बताना पड़ता था ऑनरेबल हमारे जो बेंच के अंदर जज साहब बैठे थे उनको और पर्टिकुलर केस के अंदर कि जब जजमेंट आएगा तो यार एटलीस्ट आपका नाम भी वहां पे लिस्ट हो जाए, सीधी बात है। अब इस केस के अंदर इसको बिल्कुल सीधा कर दिया है advocate appearance portal को चालू करने के लिए। यह माना जा रहा है कि अगर ये पोर्टल हमारा सक्सेसफुली अब रन तो हो ही जाएगा, फर्स्ट जनवरी 2023 से, तो ये माना जा रहा है कि दो लाख पेपर जो होते हैं हमारे, अगर हम ये चालू करते हैं अपना पोर्टल तो हमारे दो लाख पेपर एक साल के अंदर बच जाएँगे। बात खत्म कि अब हमारे को appearance स्लिप भरने की जरूरत नहीं है, उसका पेपर बचेगा, उसकी कॉस्ट, उसकी जो प्रिंटिंग का जो हमारा मटेरियल होता है वो सब बच जाएगा और हम पूरे के पूरे अपने Supreme Court को एक कदम एक सीढ़ी paperless court बनाने के लिए अपना आगे बढ़ सकेंगे। अब दूसरी बात यहां पे आती है कि ये जो advocate appearance portal होगा ना भाई, ये जो एक्सेसिबल होगा केवल और केवल किसके पास, एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड के पास ऑब्वियसली, क्योंकि जब appearance slip भी जब आप भरोगे तो एओआर के जरिए ही तो आप वेरिफिकेशन कराओगे, उनका अटेस्टेशन भी तो जरूरी होता है। तो ऐसे ही हमारा advocate appearance portal के अंदर भी एडवोकेट का ही अपना आईडी लॉगिन करी जाएगी। एक बार आईडी लॉगिन होगी, एक बार आपको अपना एनरोलमेंट नंबर अपना एओआर का, फिर उसके बाद आपका मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड आप कराना चाहते हो उसी के ऊपर आपका मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा सिर्फ एक बार, तो आपके ऑनलाइन आपकी ईमेल आईडी पासवर्ड अपना बन जाएगा। तो वो आप अपनी आईडी पासवर्ड डालोगे advocate appearance portal के अंदर ऑनलाइन फाइल करने के लिए कि मेरा पर्टिकुलर मैटर है, मेरे बिहाफ पे ये पर्टिकुलर सीनियर एडवोकेट, मेरे बिहाफ पे ये पर्टिकुलर एडवोकेट जो है अपीयर होने आ रहे हैं। तो ये जो चीजें हैं ना, सीनियर एडवोकेट या एडवोकेट जो अपीयर होने आ रहे हैं, ये मैनुअली जो है आपको फिल आउट करनी होगी। अब ये एओआर अपना खुद फिल आउट कर लें या अपने किसी असिस्टेंट को बोले या अपने किसी कंसर्न एडवोकेट को बोले फिल आउट करने के लिए, तो फिल आउट करने के बाद वहां पर मैनुअली आपको जो अपना जो स्लिप होती थी ना वो भरने की जरूरत नहीं है। और जो court मास्टर होते थे होते हैं हमारे जो टाइप करने के लिए कि भाई हाँ ये पर्टिकुलर केस के अंदर ये काउंसिल अपीयर हुए हैं, आज ये ये आर्गुमेंट हुई है, तो इसको आर्गुमेंट टाइप करने के लिए तो एक बात अलग है, लेकिन यहां पे जो मैनुअली आपका नाम टाइप करा जाता था court court मास्टर के द्वारा कौन से काउंसिल आए थे, वो करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी जैसे ही आपने अपना advocate appearance portal के अंदर नाम दर्ज करा दिया और आप केस के अंदर अपीयर हुए हो, तो ऑटोमेटिकली यहां पे शो होगा कि भाई ये एडवोकेट का नाम ये है। ऑलरेडी जज साहब को पता होगा, ऑलरेडी court मास्टर को ये पता होगा कि कौन सा एडवोकेट किस नाम से हमारा एओआर है या कौन से एओआर कंसर्न एओआर के आईडी के थ्रू जो है हमारे आगे अपीयर हो रहा है। तो आप लोग क्या सोचते हो इस पर्टिकुलर advocate appearance portal जो जारी करा जा रहा है Supreme Court के अंदर, ऑनरेबल हमारे Chief Justice DY Chandrachud की चंद्रचूड़ जी के द्वारा जो है ये जो है मुनीम एक चालू करी जा रही है, कितना इफेक्टिव रहेगा और क्या हमारे को ये हाई court के अंदर, क्या हमारे को जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के अंदर, डिस्ट्रिक्ट court में तो खैर बहुत टाइम बाद आने की उम्मीद लगती है मुझे, मुझे नहीं लगता डिस्ट्रिक्ट court के अंदर, क्योंकि मेरे हिसाब से as per my point of view जो हमारा डिस्ट्रिक्ट court है उसके अंदर जो थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर भी है ना, उसमें भी थोड़ा ध्यान देने वाली बात बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं अगर मेट्रोपॉलिटन सिटीज की बात करूं उनके अंदर थोड़ा सा डेवलपमेंट है, लेकिन अगर मैं अदर जो हमारी नॉन मेट्रोपॉलिटन सिटीज हैं जहां पे हमारे <clears throat> जुडिशियल मैजिस्ट्रेट, जहां पे हमारे चीफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट जो बैठते हैं वहां पे थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत है। तो जब भी उस इंफ्रास्ट्रक्चर सुधरेगा जब जाके हम ये पोर्टल को भी अपने पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के अंदर भी अवेल कर सकते हैं। बट हाई court की बात करो तो हाई court में भी ये चालू होना चाहिए। आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताएगा। मैंने आपको पूरी डिटेल्स अभी बता दी है। एक जनवरी दो हज़ार तेईस से पर्टिकुलर ये पोर्टल चालू हो जाएगा सभी एडवोकेट्स के लिए, याद रखिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। और आपको वीडियो पसंद आई है तो आपको पता है तीन काम करने होते हैं। एक तो वीडियो को लाइक, आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है कमेंट बॉक्स के अंदर, क्योंकि आप अगर वीडियो देख रहे हो ना तो भाई आपका पूरा हक है अपना पूरा पॉइंट ऑफ व्यू भी बताने का। तीसरी बात, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब जरूर कर देगा और वीडियो को शेयर करके लोगों को अवेयर जरूर करेगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।